हाई फ्रेंड्स में अकंचा सरमाजी की वितकंचा में अपका स्वागत करती हूं फ्रेंड्स मैं यह वीडियो लेकर आई हूँ इसमें MPPSC इंटर्व्यू में पिछले 5-10 सालों में जो भी प्रेशन आये हुए हैं उनसे संबंदित हम कुछ मध्यपदेश से संबंदित कोशन देखेंगे आज 20-25 कोशन हम कल देखेंगे फिर देन कल देखेंगे दो वीडियो में यह कंप्रीट होगा इसके बाद जो भी आ सकते हैं वर्तमान करेंट को लेकर कोरोना को लेकर या कौन साथ बहुत जदा होट टॉपिक है उससे संबंदित आ सकते हैं तो वो भी हम इसी क कि लिए तो चलिए इंटर्व्यू के लिए मैंने वाटसप गुरूब बनाया वॉटसप टैलिग्राम पर पर यूज़ोर सकते हैं उस में आप डिसकसन कर सकते हैं और उंटर्यू के लिए वहाँ पर कोशन दिये जाएंगे थोड़े समय बाद तो आप पर जोइन हो सकते है लिंक आपको डिस्कुर्शन वोक्स में मिल जाईगी पहला कोश्च ने घोटल प्रता क्या है एक पूछा गया था कि मध्या सकती वो लोग जो जनजातिये चैत्रों में निवास करते हैं तो वहाँ पर इसकार के question जरूर पूछे जा सकतें क्योंकि वहाँ यह जन जातिया रहती है तो कोई व्यक्ति जो इंटर्वुग दे रहे हैं और वह उस विसेश जाती से संबंदित है तो उनको यह अपनी जाती से संबंदित चितने भी जो कला और संसकति उससे संबंदित पक्ष आपको अच्छे से कर लेना है इसके बार डिप्टी कलेक्टर और क्या अंतर होता है यह कोशन बहुत जदा पूछा गया है तो इस कोशन को आप अच्छे से कलेना पहले हम कोशन देख लेते हैं फिर आम आगे जब हमारी वीडियो बढ़ेंगी तो हम इनके आंसर को कैस प्रेकार से देना है तो वह भी मैं करा दूंगी तीसरा कोशन आप क्यो आप अपनी इंटर्व्यूस की तैयारी खुद से कर सकते हैं वह कहीं दूसरे जगे से नहीं कर सकता है लेकिन आप जब लोगडाउन खुल जाएगा तो आप इंटर्व्यूस के लिए कोई भी कोचिंग जोईन कर लीजेगा तो उससे क्या होगा कि प्रेक्टिस हो जाएग कि हमारे मध्यापदेश जो है एक परेटन हब बन चुका है तो उसको और बढ़ाने के लिए क्या क्या करना चाहिए या मध्यापदेश सरकर की परेटन नीती क्या है या आप से ये पूछ सकते हैं आप अगर प्रेसासर में आए तो आप को परेटन को बढ़ाने के लिए प प्लानिंग है अब क्या करना चाहिए कि साक्षरता दर बढ़ जाए मध्यपरदेश में जनजातियों की इतनी वड़ी आवादी होने के बावजूद विवाई आधुनिक सब्विता से क्यों नहीं जुर पाई है मध्यपरदेश में इतना जदा जनजाती है जनजाती में हम न मध्यपरदेश में खनेश संपन होने के बावजूद भी इसके उत्क हरण मे वहें क्यों पीछे रहा है मतलए मध्यपरदेश में अच्छा खासा खनेस Ugyanos Sum Kasadhan!. यहां पर नदी के बारे में कुछ बताईए और और कोई भी वारे में आपसे पूछ सकते हैं या आप जैसे कि विदीशा में रहते हैं तो आप से बेतवा के बारे में पूछ सकते हैं आप जेन में हैं तो चिप्रा के बारे में पूछ सकते हैं ऐसे ही आप गुना सोकनगर में हैं तो वहां की नदियों के बारे में पूछ सकते हैं तो इस प्रेकार से आपको हर नदी के बारे में थोड़ा थोड़ा जानकरी ऐसा रख लेना देखी जानकरी तो आपको है क्योंकि आप मेंस देखना हैं लेकिन एक्दम फ्लूएंट ऐसा रही कि आप वहां से बोल पाई की नर्वदा नदी यहां से निकलती इनकी लंबाई इतनी है और इतना इनका अब वहाँ छे पड़ता है मद्याफ परदेशता यह तो यह कोशन क्या हो जाता है क्योंकि सरकार हमारे चेंज हूई है तो उससे प्रथक राज बनाने की सर्कार को क्या फाइदा और आपसे यह वी पूस्रकार को क्या नुकसान है निए दोनों इस तरीके का कोशेन पूस सकते कि I remember theedral मेंस और मेंस के नोट्स लेना चाहते हैं मेरत जो मेंस और पाकेज है उसमें आपको 68 बुक्लेट में गी जिसमें 45 एक DR की मिलेंगे 19 बुकट एट में 16 आपको प्री के नोट्स मिलेंगे टीन वाइस यह यह उनमगी ऍटम्रेट आपको 10 अजार परेश्णों की और हाट कॉपी भी उपलब्द है हाट कॉपी में आपको 45 में से 12 फाइल 3 मार करके मिलेंगी आठ फाइल आपको solid paper की मिलेंगी और 25 फाइल आपको 1-6 पेपर तक की मिलेंगी इन सब के साथ आपको एक मेंस की ठैसीरीज फ्री मिलेगी और 25 फेट गुरूप मिलेंगे वाट्सप के इन गुरूप में आपको आंसर आइटिंग दी जाती आंसर कोशन तहीं अलग अलग प्रकार के नए-नाइ तक आप नए-एनसर किस प्रकार से हल कर सकते हैं आपको पता रहें अगला कोशन है क्य जो क्या हम अवश्यक्ता है या नहीं है जहां वारे में तो अगर आप बॉंदेल खंड से आघ तो यह पूछ सकते हैं आप मालवा से आ रहे हैं तो माल्वा के वारे में पूछ शक्ति जहां से भी बिलॉंग करते हैं उस शेतर के वारे में आपको बहुत अच्छी जानकारी होना चाहिए ऐसी जानकारी उपलब्द होना चाहिए वो तुदा मध्य इतने हैं तो 152 अब ढुशले आपको बता देत सरकार्र की तेदुपत्र नीति के बारे में बता देना है क्योंकि हमारे मद्यवंद अच्छी हो जा थैंक तो आपको पता नीटि आपके वारे में उताहի ये आपको बताना है कि हमारे मध्यौपरदेश में कभी कर देंक다면 in समझाओ कि हमारे मदब पदेश को मिल चुका है बहुत बार तो इसलिए यह पूछ सकते हैं इसके बाद आर्थी ववस्ता में प्रात्मिक छेतर का क्या योगदान है यह आपको अच्छे से कर लेना है आपके जिले की प्रमुक फसल क्या है और वहां पर उखती है क्या ऐसी सक और वहां पर ऐसी बातावर्णी स्थिती है कि भुभाजल जादा हऊगा ही जाती है प्रदेस में साक्षरता लगाने क्या उपाई कर न चाहिए हो क्या उपाई किये गए हैं अभी तक सास किये और अगर आप प्रसासक बनते तो आप क्या उपाई कर सकते थे स्थालारी शी कमेंट बॉक्स में बताईएगा कि हमारे हमारे हां मद्यपरदेश की साक्षरता दर कितनी है और पूरे भारत में और भारत में राज्यों में कहने सासत को मिलाकर क्या कौन सा स्थाने की कमेंट वॉक्स में बताईएगा तो साक्षरता बढ़ानी के लिए क्या उपाई किये गए हैं सास किये और आप अगर प्रिसा सक बनते तो आप क्या उपाई कर सकते तो दोनों का अंसर आप मुझे दीजिएगा मध्यपरदेश की महिला हिंसा से संबंदित कोई ती वर्तमान की किनी तीन समिदन सील घटनाओं पर प्रिकास डाले आपका नाम और आपके नाम का अर्थ बताईए तो यह कुछ कोईशन थे फ्रेंट जो लास्ट एक्जाम में पूछे जा चुके हैं बहुत सारी मैग्जीन से मैंने निकाले हैं और भी बहुत सारे प्रेस्ट जो में नेक्स वीडियो में बताऊंगी आप इंटर्व्यू की डिसक्रिशन ग्रॉप से जोड़ना चाहते हैं तो वाट्सअप में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी साथ में आपको हमारे वाट्सअप टेलिग्राम फेस्ट बोक और